लॉक्डाउन के चलते सभी को कई परिशानियों का सामना करना पढ़ रहा है जिसके चलते पूर्व मंत्री सज्जन सिंग वर्मा ने मुख्य मंत्री शिवराज सिंग सामने कई सवाल खड़े करे हैं शिवराज ने टाका डाला है मुख्य मंत्री ची से मांग करता हूँ कि प्रदेश के वर्तमान एवं पूर्व करमचारियों के डिय और एरिया का भुक्तान ना रोको नहीं तो प्रदेश थम जाएगा मद्री प्रदेश सरकार की रीड़ की हड़ी बाने जाने वाले तमाम हजारों लाखों सरकारी करमचारी भाईयों बेहनों की जेब पे डाका डालने वाले सुराज चुहान उन्हें एक साल तक डिय देने से बंचित कर रहा है एरियर का भुक्तान बंद कर दिया कोरोना जैसे संक्रमन काल में किस तरह हमारे प्रदेश का करमचारी जूज रहा है कोरोना से प्रदेश वाज़ियों की रक्षा कर रहा है आज उन्हें कितने सकता वश्चता है और धना भाव के कारण कई परिवार घंड़न की कगार पे हैं ऐसे समय जो प्रदेश की रिड़ के हट्डिय हमारे सरकारी करमचारी भाई बहन उनका डिये रोक देना उनका एरियर का भुक्तान नहीं करना और उन करमचारी भाई बहनों के साथ ना पहले कभी सिवराज चौहान की सरकार की हमदर्दी थी ना आज कोई हमदर्दी है मैं समझता हूँ कि आने वाले समय में अपने हक की लड़ाई हमारे सरकारी करमचारी भाई बहन लड़ेंगे कांगरेस पूरी मुस्तेजी के साथ उनके साथ खड़ी रहेगी तीन चार महीने में फिर पलट के कांगरेस की सरकार आएगी दमदारी से करमचारी भाई बहनों का हम दिये और एरियर दिलाएंगे